डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल ask class में। आज जो science का परीक्षा हुआ है मैट्रिक बोर्ड एग्जाम में, उसके हम ऑब्जेक्टिव प्रश्न को देखेंगे। अगले दिन इसका फुल एनालिसिस किया जाएगा। आज सिर्फ आप लोग answer मिला लीजिए कितना किसका किसका सही है और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आइए देख लेते हैं पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, स्टोमाटा के खुलने और बंद होने की क्रिया को कौन नियंत्रित करता है? तो कौन करता है? द्वार कोशिकाएं करती है। तो पहला ऑप्शन ए ऑप्शन सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं दूसरा प्रश्न। दूसरा प्रश्न है, निम्न में से कौन वृक्क की रचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई है? तो नेफ्रॉन हो जाएगा वृक्क एवं वृक्क की रचनात्मक एवं संरचनात्मक इकाई। आइए देख लेते हैं तीसरा प्रश्न। तीसरा प्रश्न है, मानव का प्रमुख उत्सर्जी अंग निम्नांकित में से कौन सा है? तो उत्सर्जी अंग कौन सा है? वृक्क है। तो राइट answer हो जाएगा ए, ए ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न, चार नंबर। चार नंबर प्रश्न है, एंड्रोजन क्या है? तो इसका राइट answer हो जाएगा ये नरलिंग हार्मोन है। तो इसका राइट answer हो जाएगा ए, ए ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं पांचवा प्रश्न। पांचवा प्रश्न है, जब किसी अभिक्रिया के समय किसी पदार्थ में ऑक्सीजन की वृद्धि होता है तो निम्न में से क्या कहा जाता है? तो क्या कहा जाता है? उसका उपचयन कहा जाता है। तो राइट answer हो जाएगा ए, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। जितने भी हमने ऑब्जेक्टिव प्रश्न आप लोग को बताए हैं वो हूबहू लड़ गया है। तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, video को लाइक कर दीजिए। छः नंबर प्रश्न है, अम्ल का पीएच मान होता है। तो अम्ल का पीएच मान सात से हमेशा कम होता है। तो राइट answer हो जाएगा ए, ए ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। आइए देखते हैं सात नंबर प्रश्न। सात नंबर प्रश्न है, धोने का सोडा का आणविक सूत्र होता है। तो धोने का सोडा का आणविक सूत्र होता है N A two C O three into ten H two O. तो इसका सी नंबर ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है आठ नंबर, मधुमक्खी के डंक, मधुमक्खी के डंक एक अम्ल छोड़ता है जिसके कारण दर्द जलन का अनुभव होता है, यह कौन सा है? तो ये कौन सा अम्ल है? तो मेथेनोइक अम्ल है। तो इसका राइट answer हो जाएगा ए, ए ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं नौ नंबर प्रश्न। नौ नंबर प्रश्न है, आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो कौन सा रोग होता है? घेंघा रोग होता है। जितने भी हमने ऑब्जेक्टिव प्रश्न बताए हैं आप जाके हमारे चैनल पे देख सकते हैं, सारे के सारे हूबहू आ, आ गए हैं। तो फटाफट चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और video को लाइक कर दीजिए। आइए देखते हैं नौ नंबर, दस नंबर question. दस नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन पिट्यूटरी ग्रंथि से निकलने वाला हार्मोन है? तो इसका राइट answer हो जाएगा ए, जो वृद्धि हार्मोन होता है वो पिट्यूटरी ग्रंथि से निकलता है। आइए देख लेते हैं ग्यारह नंबर question. ग्यारह नंबर प्रश्न है, अमीबा में अमीबा में अलैंगिक जनन किस विधि के द्वारा होता है? तो अमीबा में अलैंगिक जनन विखंडन के द्वारा होता है। तो राइट answer हो जाएगा बी, बी ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न। बारह नंबर प्रश्न है, फूल का कौन सा भाग फल में बदलता है? तो जो, जो अंडाशय होता है वो फल में बदलता है। आइए देख लेते हैं तेरह नंबर प्रश्न। तेरह नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन सा गैस चूने के पानी को दूधिया कर देता है? तो कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पे क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। जो सी ओ टू होता है वो दूधिया कर देता है, तो राइट answer हो जाएगा इसका सी ओ टू। आइए देख लेते हैं चौदह नंबर प्रश्न। चौदह नंबर प्रश्न है, टार्टरिक अम्ल निम्न में से कौन, निम्न में से किसमें पाया जाता है? तो टार्टरिक अम्ल हमेशा इमली में पाया जाता है, तो राइट answer हो जाएगा इसका डी, डी ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, जिप्सम का रासायनिक सूत्र क्या है? जो जिप्सम का रासायनिक सूत्र क्या है? तो जिप्सम का रासायनिक सूत्र यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा, C A S O four into two H two O. आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न, सोलह नंबर। सोलह नंबर प्रश्न है, जिंक तथा सल्फ्यूरिक अम्ल के बीच अभिक्रिया से निम्न में से कौन सा गैस निकलती है? तो, तो हाइड्रो, तो कौन सा गैस निकलता है? तो राइट answer हो जाएगा इसका हाइड्रोजन गैस क्या होता है, यहाँ से निकलता है। आइए देख लेते हैं सत्रह नंबर प्रश्न। सत्रह नंबर प्रश्न बोल रहा है, निम्नलिखित में से कौन लेंस का आवर्धन होता है? तो जो भी बटा यू होता है वो यहाँ पे क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। आइए देख लेते हैं फटाफट, यहाँ पे हम मिलाएंगे। आप लोग video को रोक रोक के फटाफट अपना question paper मिला लीजिए, थोड़ा इधर उधर होगा आप लोग मिला सकते हैं, तो फटाफट मिला लीजिए। अठारह नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन नेत्र का नरंगी रंगीन भाग है? तो इसका राइट answer हो जाएगा परितारिका होता है, वो रंगीन भाग होता है। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न। उन्नीस नंबर प्रश्न है, वायुमंडल में प्रकाश के वर्ण, वर्ण का प्रकीर्णन किस, मतलब किस वर्ण का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है? तो नीला रंग का प्रकीर्णन क्या होता है? अधिक होता है, इसीलिए जो हमारा आकाश है वो नीला दिखाई देता है। आइए देख लेते हैं बीस नंबर प्रश्न, प्रकाश किस परिघटना के कारण सूर्य हमसे वास्तविक सूर्योदय से लगभग दो मिनट पूर्व दिखाई देता है? तो ये सभी होता है वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण। तो राइट answer हो जाएगा यहाँ पे बी, बी, बी ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा, वायुमंडलीय अपवर्तन। हम इतना फटाफट इसलिए बता रहे हैं कि आप लोग आप मिला लीजिए आज कितना सही है, और कमेंट बॉक्स में हमको बता दीजिए कि आपने कितना सही किया है। अगले दिन इसका हम पूरे अच्छी तरह से एनालिसिस करेंगे। आइए देख लेते हैं इक्कीस नंबर प्रश्न। इक्कीस नंबर प्रश्न है, अमीबा अपना भोजन कैसे पकड़ता है? तो कुटपाद के द्वारा पकड़ता है। तो राइट answer हो जाएगा इसका सी, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न। बाईस नंबर प्रश्न है, कौन सा एंजाइम वसा प्रक्रिया करता है? तो जो कौन सा एंजाइम है जो वसा पर प्रक्रिया करता है? तो लाइपेज यहाँ पे क्या हो जाएगा? सही answer हो जाएगा सी। आइए देख लेते हैं अगला नंबर question, तेईस नंबर। तेईस नंबर प्रश्न है, किस प्रकार के श्वसन में अधिक ऊर्जा मुक्त होती है? सारे question हमारा हूबहू आ गया है, तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आपके भाई बहन जो अभी दसवां की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए चैनल नंबर वन है, तो आप लोग को सजेस्ट कीजिए कि इसी चैनल से पढ़े। तो यहाँ पे तेईस, तेईस का हो जाएगा ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा वायवीय श्वसन। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न चौबीस नंबर। चौबीस नंबर प्रश्न है, मछली का श्वसन अंग कौन है? तो मछली किससे श्वसन करती है वो आपको बताना है। तो यहाँ पे गिल्स क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला question पच्चीस नंबर। पच्चीस नंबर है, निम्न में से कौन उभयलिंगी है? तो यहाँ पे केचुआ हो जाएगा उभयलिंगी। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छब्बीस नंबर, और video को तो लाइक जरूर कीजिए। छब्बीस नंबर प्रश्न है, मेंडल ने अपने प्रयोगों के लिए किस पौधे को चुना था? तो मेंडल ने किसको चुना था? तो मटर के पौधों को। तो यहाँ पर राइट answer हो जाएगा डी, डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन एक अवशेषी अंग है? इसमें बोल रहा है सत्ताईस नंबर, निम्न में से कौन एक अवशोषी अंग है? तो अवशेषी अंग कौन सा हो जाएगा हमारा, एपिडेमिक्स हो जाएगा राइट answer. आइए देखते हैं अगला प्रश्न अट्ठाईस नंबर। अट्ठाईस नंबर प्रश्न है, चिपको आंदोलन किससे संबंधित है? जो वन रक्षण, वन संरक्षण, जो वनों की कटाई हो रही थी तो उससे संबंधित है, उसको बचाने के लिए। तो ए ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे, सही हो जाएगा। ये देख लेते हैं उनतीस नंबर प्रश्न। उनतीस नंबर प्रश्न है, जब पश्चिम की ओर प्रक्षेपित कोई धन आवेश कण अल्फा कण किसी चुंबक क्षेत्र द्वारा उत्तर की ओर विक्षेपित हो जाती है तो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा हमेशा पूर्व की ओर होता है। तो राइट answer हो जाएगा यहाँ पे बी, बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ये देख लेते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है तीस नंबर, बहुत ही इजी है। हमारे घरों में जो विद्युत आपूर्ति की जाती है वो किस पे की जाती है, प्रत्यावर्ती धारा पे की जाती है, वो भी 220 वोल्ट पे की जाती है। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न। इकतीस नंबर प्रश्न है, गर्म जल प्राप्त करने के लिए हम सौर ताप तापक का उपयोग किस दिन में नहीं कर सकते हैं? तो बादलों वाले दिन में जब सूर्य नहीं होगा तो उस समय हम लोग नहीं कर सकते हैं। आइए देख लेते हैं बत्तीस नंबर प्रश्न। बत्तीस नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन सा ऊर्जा स्रोत सौर ऊर्जा का व्युत्पन्न नहीं है? तो कौन सा नहीं है, जैव मात्रा नहीं है। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न तैंतीस नंबर। तैंतीस नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन सबसे कम अभिक्रियाशील धातु है? तो राइट answer हो जाएगा यहाँ पे एफ ई, एफ ई क्या हो जाएगा, राइट answer हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है चौंतीस नंबर, कार्बन की परमाणु संख्या है। तो कार्बन की परमाणु संख्या कितनी होती है? तो छः होती है। तो राइट answer हो जाएगा इसका ए, ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन जिसमें कार्बन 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 परमाणु के बीच त्रिआबंध होते हैं वे कहलाते हैं, तो वे क्या कहलाते हैं? एल्काइन कहलाते हैं। तो राइट answer हो जाएगा यहाँ पे बी, बी ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न। छत्तीस नंबर प्रश्न है, एथेनॉल के क्रियाशील मूल मूलक का सूत्र है। तो राइट answer हो जाएगा ए, ए ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा ओ एच। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, दर्पण के सामने किसी भी दूरी पर स्थित वस्तु का सीधा प्रतिबिंब प्रतीत होता है वह दर्पण होगा। दो, दो दर्पण में हमेशा बनते हैं, या तो समतल या तो उत्तल में। तो यहाँ पे राइट answer हो जाएगा डी, डी ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, किसी कार के अग्रदीप प्रयुक्त दर्पण निम्न में से कौन सा होता है? जो हेडलाइट होता है, इसका कहने का मतलब ये है, जो हेडलाइट होता है उसमें किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? तो किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। तो राइट answer हो जाएगा ए, ए ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। ये देख लेते हैं उनतालीस नंबर प्रश्न। उनतालीस नंबर प्रश्न है, निम्न में से किसका अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है? तो हीरा का अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है। तो राइट answer हो जाएगा इसका डी, डी ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। देख लेते हैं चालीस नंबर प्रश्न। चालीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस लेंस को अभिसारी लेंस कहते हैं? तो अभिसारी लेंस किसे कहते हैं? उत्तल लेंस को क्या कहते हैं? अभिसारी लेंस कहते हैं। तो राइट answer हो जाएगा चालीस का ए, ए ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। ये देख लेते हैं अगला प्रश्न इकतालीस नंबर। इकतालीस नंबर प्रश्न है, आधुनिक आवर्त नियम के अनुसार तत्वों के गुण धर्म किसके आवर्ती फलन होता है? तो जो आधुनिक आवर्त सारणी है तो हमेशा परमाणु संख्या के आवर्ती फलन होता है। तो राइट answer हो जाएगा ए, ए ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। ये देख लेते हैं अगला प्रश्न बयालीस नंबर। बयालीस नंबर प्रश्न है, आधुनिक आवर्त सारणी की क्षैतिज कतारों में, क्षैतिज कतारों में क्या कहलाती है? मतलब क्षैतिज कतार को क्या कहते हैं? तो राइट answer हो जाएगा इसका आवर्त, आवर्त को कहते हैं। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है तिरालीस नंबर, लोहे के फ्राइंग पैन के जंग से बचाने के लिए निम्न में से कौन सी विधि उपयुक्त है? तो ग्रीस लगाकर, पेंट लगाकर या जिंक की परत चढ़ाकर। तो राइट answer हो जाएगा इसका सी, सी ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। चौवालीस नंबर प्रश्न है, ये तो इसका फेवरेट question है बोर्ड का, निम्न में से किस धातु को चाकू से आसानी से काटा जाता है? तो सोडियम जो Na हो जाएगा वो राइट answer हो जाएगा। ये देख लेते हैं अगला प्रश्न पैंतालीस नंबर। पैंतालीस नंबर प्रश्न है, विद्युत प्रतिरोध का एसआई मात्रक होता है। तो विद्युत प्रतिरोधकता का, यहाँ पे प्रतिरोध नहीं, प्रतिरोधकता का एसआई मात्रक क्या होता है? तो विद्युत प्रतिरोधकता का एसआई मात्रक क्या होता है? ओम मीटर। तो राइट answer हो जाएगा इसका डी, डी ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है छियालीस नंबर, निम्न में से कौन विद्युत का सबसे अच्छा चालक है? तो जो चांदी होता है वो विद्युत का सबसे अच्छा चालक होता है। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न सैंतालीस नंबर। सैंतालीस नंबर प्रश्न है, विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव का खोज किसने किया था? तो ओस्टर्ड ने किया था। तो राइट answer हो जाएगा बी, बी ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा।
आइए देख लेते हैं 48 नंबर question, विद्युत मोटर परिवर्तित करता है यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। यहाँ पे राइट answer हो जाएगा विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में। यहाँ पे सारे ऑप्शन, सारे question समाप्त होते हैं। तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, video को लाइक कर दीजिए ताकि और भी जो परीक्षा दिए उन लोगों के पास ये video पहुंच सके और मिला ले। और आपने मिला लिया तो जितना भी बना हो कमेंट बॉक्स में आप बताएं कि हमारा इतना सही है। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए ध्यान रखिए, टेक केयर।